अंतुरास्ट्वे महिला दिवा साज पीम ने किया नारी श्वक्ति को नमन कहा भारत को महिलाओं की उपलवधियों पर गर कॉंग्रिस की रणीतिक बैठा का आज प्रदेश के दिक्कच रहेंगे मौजूर याई एसीसी के कई नेता भी होंगे श्वामिल सबब प्रदेश अध्यक्ष ने मुखे चुनावा युद को लिखा पत्र सपाने की रिजर्व एवियम का रिकॉर्ड नहीं देने की शिकायत कहीं तरह की खामिया होने का लगाया रुद प्रियाग में एक्षिन में वन विभाग वन विभाग नहीं आचाया आपती क्रमा और चॉलिस टेंट और रेस्टुरेंट की एद्वास्त नमस्कार आप देख रहे हैं नीजवल इंडिया और आपके साथ मैं हूँ काजो नरायन शुरवात करेंगे खबरों की देश और दुनिया में अंतरास्टिय महिला दिवस मनाये जा रहा है इस दिन दुनिया के बहुत से देशों में महिला उपलब्दी को सराहा जाता है और कई तरह के कारक्रम कायोजिन भी किया जाता है इस मौके पर प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी ने भी अंतरास्टे महिला दिवस पर नारी शक्ति को नमन किया है उन्होंने कहा है कि केंदि सरकार सम्मान और अफसरों पर विशेश जोर के साथ अपनी कई योजनाओं के जरेये महिला शशक्ति करण पर अपना ध्यान केंदृत करती रहेगी उन्होंने ट्वीट किया भारत की विकास यात्रा में अपनी नारी शक्ती को आगे रखनी के लिए वित्य समावेशन में समाजिक सुरक्षा गुणवत्ता पून स्वास देखभाल सलेका रावास शिक्षा सलेकर उद्यमिता जैसे कई प्रयास किये गए आने वाली समय में ये प्रयास और जोश के साथ जारी रहेंगे उत्राकंड में विधानसभा चुनाप के लिए मतरगर्णा से पहले कॉंग्रिस की मैटपूर बैठक होने जा रही है प्रदेश कारले होने वाली इस प्रनीतिक बैठक में प्रदेश के दिगज नेताओं के अलवा अकिल भारतिय कॉंग्रिस कमीटी से जुड़े कहीं नेता अन्य प्रदेशों के मंतरी विधायक और परविक्षक भाग लेंगे दस मार्ज को मतगर्ना से पहले ही कॉंग्रिस के राष्ट्रे नेताओं का देरदून पहुशने का सिलसला शिरू हो जाएगा प्रदेश महा मंतरी संगठन मत्रादत जोशी ने बताया है कि प्रदेश का रल्ले में मैतुपून बैठक है इसमें पूर्व मुख्य मंतरी हरीश फ्रावत प्रदेश अध्यक्ष गणेश गोदियार नेता प्रतिप्रक्ष पीतम सिंग प्रदेश प्रभारी देवेदरियादव तीनों से प्रभारी दिपिका पांडे सेंग, कुल्दी पिंदोरा, राजे धर्मारी, मुख्य परवेक्षक, मोहन प्रकाश, जोशी भी भाग ले रहे हैं देखिए, 14 तारीक को उत्राखंड में वोट डले और सभी विधानसभा सीटों पर एक दिन वोट डाले गए थे, लेकिन 10 मार्च को मतगणना का इंतजार बहुती बेसबरी से उत्राखंड में किया जा रहा है सुभाश पहले बीजेपी बैटक करती है, आज कॉंग्रिस बड़ी बैटक करने जा रही है क्या लग रहा है, एक्जिट पोल भी सामने आ चुके हैं, कॉंग्रिस बहुत ज़ादा पीछे नहीं है बीजेपी से बिलकुल बैटक को जो दौर था, ये पहले ही डिसाइड कर दिया गया था और जिस तरीके से बीजेपी ने कहा था कि वो महत्वपूर्ण बैटक साथ तरीक को आउट करेंगी, जिसमें तमाम परतियाशियों को भी बुलाए गया था पहले से ही कॉंग्रेस द्वारा जानकार इसके दे दी गई थे और इसके लिए सबसे महत्वपूर्ण चीज़ ही है कि कॉंग्रेस ने भी अपने सभी परतियाशियों को राजदाने देरा दून में बुलाया था इसके साथ ही परदेश पर भारी साइथ, हरी शुरावत, नेता परतिपक्ष, प्रिसम सिंग और तमाम जो बड़े चहरे हैं कॉंग्रेस के वो सभी इस बैटक में मौझूद है सबसे बड़ी चीज़ यह है कि चुनाव में किस तरीके से भी और उसके साथ ही आब तरीकों मजणना को लेकर किस तरीके की तैयारी की जाएगी और किस सब्सक्राइब्ड बड़े कर कि जाएगी उसके अलावा पर और आप अपर बने망 एगी करहा ए क्योंकि कंग्रेंड लगातार यह सवाल खड़े कर रहा ही की अहीं दिजने कहीं घरवड ही जरूर की जा रही है पोस्तल वेलेट जैसे झाल जो जो अब बोट लेड़ कर जिनको जिब्मेदरी दी जाएगी अपने जिलों मा उन सबी को सतक रहने के लिए वी कहा गया और तादी यह भी कहा गया है कि तमाम जो नेता है वो कहीं नजर रखें और उन और जो निर्दलिय परतियाशी जिन पर उम्मीद की जा रही है कि निर्दलिय परतियाशों की जितने की संभावना है जादा है लेकिन बीजेपी पर पीछे नहीं है लेकिन अगर बात करें आ जैसे कि आप अभी कर रहे थे निर्दलिय जो पार्टियाँ हैं वो भी किंग मेकर साबित हो सकती हैं इसको लेकर कॉंग्रिस के बीच किस तरह का तुफान देखने के लिए मिल रहा है जी बिलकुल निर्दलिय जो परतियाश हैं उनकी मेतपूर भूमी का हो जाती है अलगि किसी पार्टी की बात ना करें कि अबल निर्दलिय परतियाश हैं जिनकी जिने की संभावना सबसे ज़्यादा वदाई जा रही और जिस तरीके से एक्जेट पोल आये उसके बाद भ हरे यह कुछ सीटों पर ऐसी झी फicting हैं कि निर्दलिय बाजी मार सकते हैं यह जो फुल मिलाकर दोनों ही प्रॉक्स कर रहा हैं कि पूक सर्कार व्रियुट को भी परोट करेंगी कि समर्थन में उतर तहा हैं लेकिन उसससे समर्थन में कॉंग्रिस के पास ये भी है कि मत गरना से पहले तमाम जो चीज़ें हैं वो देखनी है एविया मशीन के साथ-साथ जो मत चेंदर है उन पर भी अपने जो लोग है उनकी जिम्मेदारी लगानी है और फुल मिलाकरी कहा जा सकता है कि चुनाव की जो लगतिते हैं उन पर में कॉंग्रिस का नजर आ रहा है बिल्कुल और सुभा जिस तरह से देखा जाए कि पांश राजो में कल पूरी तरह से चुनाव संपन हो चुकी है लेकिन उत्राखंड में अगर हम देखे तो कॉंग्रिस बहुत जादा एक्टिव है क्या एक्जिट पोल का नेतिज़े बता है या धरातल पर कॉंग्रिस वाकिए उत्राखंड में अक्टिव नजर आई है इन पांच सालों में बिल्कुल अगर एक्टिव की बात की जाए तो लगाता है यह देखा जा रहा था कि एक्टिव मोड़ पर जरूर कॉंग्रेस नजर आ रही थी क्योंकि उन्हें लग रहा लगाता कि इस पार कहीं न कहीं उनकी सरकार बन सकते उनके विदाए जनल संक्याने जीत कर विदान सबाप पहुंच सकते हैं और यही वज़ा है कि उच्छा काफी ज्यादा कॉंग्रेस में नजर आ रहता है लेकिन इसके साथ ही पीजेपी ने भी मेह तो बैठक की और अप अपने सरकार बनाने की बाद जरूर करते में नजर आ रहे हैं तो मतगणना में अभी समय है दस्तारी को मतगणना होगे लेकिन उत्राखंड में सियासी भूचाल एक बाद फिर से दिखाई दे रहा है क्या बीजेपी और क्या कॉंग्रेस दोनों ही पार्टियां जो है पु देश भर के तमाम जो बड़े चेहरे हैं कॉंग्रेस के वो शामिल हो सकते हैं जिस तरह से एक्जिट पोल्स में कॉंग्रेस को कही न कहीं बड़ात मिल रही है उत्राखंड में तो इससे कॉंग्रेस के मनसूबे जो है वो सात्वे आसमान पर है अगर कहा जाए एक आम से सत्ता पर काबिज होगी लेकिन बीजेपी भी पीछे नहीं है पुर्जोर तरीके से जो पूरी रनीती है उसकी तयारी बीजेपी ने भी की हुई है खैर एक्जिट पोल में तो दोनों ही पार्टियों को काफी अच्छी जो पॉइंस है या हम कहें कि काफी अच्छी जो स से वो दिखाई दे रही है लेकिन ये तो वक्त ही बताएगा कि ताज जो है वो किसके सर पर सजने जा रहा है क्या गठ जोड होगा किसके साथ सीटों का गणित बैठेगा ये दस मार्च को साफ हो जाएगा चली आगे बढ़ते हैं रुक करेंगे कुछ और खपरोखा उत्त जनूठे बाच का नेत्त करने वाली है जानकारी देते हुए आखेल भारते महिला कॉंग्रिस की राष्टी अधियक्ष नेटा डिसूजा ने बताया है कि उत्तर प्रदेश की अतिहासिक भूमी से शुरू किया गया लड़की हूँ लड़ सकती हूँ अभियान कॉंग्रिस के लिए अंदोलन है कॉंग्रिस पार्टी माहिलाओं के सशक्ति करण के सिर्फ बात ही नहीं करती बल्कि उसे जमीन पर लेकर भी जाती है तो आज अमतरास्टे महिला दिवस और देश भर में और विश्व भर में इसको बखूबी मनाय जा रहा है तमाम यहाँ पर आयोजन किये जा रहे हैं जहाँ पर नारीश शक्ति करण को और जादा बढ़ावा दिया जा रहा है इसी कड़ी में कॉंग्रिस का भी बड़ा शक्ति प्रदर्शन होने जा रहा है लखनों में महिला माज का आयोजन किया गया है जिसके तस्वीर है आपकी ट्रेजन स्क्रीन पर है आप देख सकते हैं कि पेंग कलर हर जगा आपको नज़र आएगा और लड़की हूँ लड़ सकती हूँ कि ये जो लाइन है इसके साथ टैग लाइन के साथ यहाँ पर जो कार्करता है जो महिलाए है वो मैदान में उत्री हुई है प्रियंका गांधी इस पूरे मार्श का न उदर सपा के प्रदेश अध्यक्ष नरेश उत्तम पतेल ने मुख्य चुनाव आयुक्त को पत्र भेज कर मतदान के दोरान इवियं में कई तरह की खामिया होनी कारूप लगा दिया है उन्होंने बताय कि फत्यपूर में सभी छे विधानसभाज शेत्रों में मतदान होने क कि बाद बच्ची जो रिसीवर और अतरिक्त इवियं और वीवी पैट मशीनों का रिकार्ड है वो नहीं दिखा जा रहा है शेश इवियं और वीवी पैट मशीने किसी स्ट्रॉंग रूम में राजुतिक दलों और प्रत्याश्यों के सामने सील भी नहीं की गई इससे दु रुद्र प्रियाग में प्रसिद परटिक स्थल चोपता दुगल बिटा में वन पंचायट के भूमी पर जबरण अतिक्रमण किया गया जिसे अब वन विभाग की टीम ने हटाना शुरू कर दिया है वन विभाग की टीम ने दुगल बिटा के पास तीन इस थानों से अतिक कारवाई की गई है आगे भी इस तरह की कारवाई जारी रहेगी कि हम एसी कानून कारवाई करते रहेंगे कानून के कानून के ही दावरा संबादित किया जाएगा पिली भीत के थाना सुनगड़ी इलाके में भाई बहन बाईक से कोचिंग जा रहे थी इसी दोरान बाईक की रोडवेस बस से टकर हो गई जिसमें भाई की मौके पर ही दर्दनात मौत हो गई वहीं बहन गंभी रूप से घायल है गड़ना की जानकारी मिलते ही मौके पर पहुंचे पुलिस ने शब को कब्ज में लेकर पोस्मार्टन के लिए भेज दिया घायल लड़की को अस्पताल में भरते कराया है सिवानी की और जो सिवम थे वो ब्रॉट डैड आए थे एक्सपार आए थे लड़की की जो हालत है वो किस तरीकी बनी हुई है वी बहुत बहुत है और उसे तुरंग सेंटरल को रफर करा गिया है युक्रेन के राश्पती जिलन्सकी पोलेंट भागनी की अफाउं को खारीच करते हुए राश्पती भवन में तहलते नजर आए जिलन्सकी ने एक वीडियो पोस्ट करके कहा है कि मैरा ज़ानी कीव में ही हूँ और किसी से नहीं डरता हूँ युक्रेनी राश्पती ने ये भी कहा कि वो किसी बंकर में नहीं चुपे हैं और तब तक कीम में मौझूद रहेंगे जब तक देश भक्ती से भरे इस युद्ध को जितने के लिए जरूरी होगा माना तो ये भी जा रहा है कि जिलन्सकी ने राश्पती भवन से अपना वीडियो जारी करके रूस और अपनी जंता को संदीश दिया है जिलन्सकी ऐसे सबे पर दुनिया के सामने खुल कर आए हैं जब रूस की सेना ने राजधानी कीफ को चारो और से घे रखा है और इसकी पकड़ लगातार मजबूत होती जा रही है जलन्सकी ने देश छोड़कर जाने के ओफर को स्वीकार करने की बजाए अपने दर्शकों को आसवाशन दिया है कि वो उनके अन्य सयोगी राजधानी में बने रहेंगे दिली इंसियार में अब सी एंजी कार से आना जाना जे पर और बोज डानने वाला है इसकी वज़ा है कि दिली इंसियार में सी एंजी की कीमत में एक रुपय तक के बढ़ोतरी हो गई है वहीं सी एंजी की नई कीमत आठ मार्च दो हाजार बाईस सुभा छे बज़े से प्रभावी हो गई है दिली में CNG की कीमत में 50 पैसे का इज़ाफा किया गया इसके बाद CNG का दाम मौझूदा 57.001 रुपे प्रती किलो से बढ़कर 57.5 रुपे प्रती किलो हो जाएगा और इसी तरह नोईडा, ग्रेटर नोईडा और गाजियाबाद में CNG की कीमत एक रुपे बढ़ गई है इन तीन शहरों में आठ मार्च से CNG की नई कीमत 69.58 रुपे प्रती किलो होगी जो अभी 58.58 रुपे प्रती किलो थी पांच राज्यों में विधानसवा चुनाव की मत गणना में अधिक विवी पैट पर्चियों की एवियम से मिलान की मांग पर सुप्रीम कोट कल सुनवाई करने जा रहा है कोट ने चुनावायों के वकिल से सुनवाई में मौजूद रहने को कहा है आंद्रप्रदेश के पूर्वसियम चंद्रबाबु नाईडियों की याचका पर अदालत सुनवाई करेगा याचका करता ने कहा है कि पांच भूतों का विवी पैट एवियम मिलान होना चाहिए सुप्रीम कोट ने कहा है कि परसो यानि की दस मार्च को मत गणना है देखना होगा कि अब कोई आदेश दिया जा सकता है या नहीं बता दें कि उत्रप्रदेश उत्राखन पर जा मनिपूर गुवा में हुए विदान सबा चुनाव के नतीजे दस मार्च को घोशित होने जा रहे है पिछले कुछ चुनावों के बाद विपक्ष ईवियम पर सवाल उठाता रहा है हलाकि चुनावायों की तरफ से ईवियम को क्लीन शिट कई बार दी जा चुकी है वहीं इन सब के इतर देश में कोरोना के मामले तेजी के साथ घट रहे हैं मंगलवार को कोरोना के नए मामले चार हजार से नीचे आए हैं सौास मंत्राले की रिपोर्ट के मताबिक बीते 24 घंटों में कोरोना के 3,993 नए मामले सामने आए हाला कि मृत्कों की संख्या फिर सो के पार पहुँच गई इस दोरान कोरोना से 108 लोगों की जान चली गई जब की कल यानिकी सुमवार को कोरोना से 65 लोगों की मौत हुई थी और इसे के साथ फिलाल खबरों में इतना ही बाकी खबरों के लिए आप बनी रहिए न्यूसपल इंडिया के साथ